आज के इस वीडियो में फ्रेंड मैं दो तरह का इंडिगो पाउडर लेकर के आई हूँ। एक जो है फ्रेंड ये आयुष का है और दूसरा जो है फ्रेंड इंडिगो पाउडर ये नेचुरल का है। दोनों ही फ्रेंड दो से ढाई सौ के अंदर आ जाता है और ढाई ढाई सौ ग्राम का है। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया है। अब आप बोलोगे कि बालों को काला करने के लिए इंडिगो पाउडर की क्यों ज़रूरत होगी, बाल तो काली मेहंदी से भी काला हो जाता है, लेकिन फ्रेंड अगर आपको नेचुरल लुक चाहिए बालों के लिए तो आपको इंडिगो पाउडर अप्लाई करना है। और अप्लाई कैसे करना है फ्रेंड, इंडिगो पाउडर जो है आपको सबसे पहले बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है, रेड मेहंदी अप्लाई करना है, बालों को अच्छी तरह से रेड कर लेना है। रेड करने के बाद फ्रेंड इंडिगो पाउडर उस पर लगाना है। इंडिगो जो है फ्रेंड ये ब्लू कलर का होता है। आपको मैं दूसरे वीडियो में लगा करके भी दिखाऊंगी, लेकिन आज मैं सिर्फ रिव्यू दे रही हूँ इसका, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड एक नेचुरल का है और एक मैं यहाँ पर आयुष का मंगाई हूँ। दोनों ही फ्रेंड अच्छा है इंडिगो पाउडर। अगर आप इंडिगो पाउडर अप्लाई करोगे तो सबसे पहले आप मेहंदी अप्लाई कर लेना रेड कलर का, उसके बाद फ्रेंड इसको अप्लाई करना। आप देखिएगा कि एक से दो घंटे के अंदर आपका बाल जो है बिल्कुल नेचुरल ब्लैक हो जाता है और लंबे समय तक रहता है फ्रेंड, क्योंकि काली मेहंदी वगैरह आप लगाते हो तो कुछ समय बाद वो छूट भी जाता है, लेकिन ये जो है फ्रेंड ये लंबे समय तक आपके बालों में कलर पकड़ के रखेगा। और अगर आप शैम्पू करते हो तो फ्रेंड शैम्पू को आप कम से कम आप ऐसा शैम्पू से वॉश कीजिए, बिल्कुल आयुर्वेदिक शैम्पू से, ताकि उससे जो है फ्रेंड आपके बालों का कलर जो है बना रहे और बालों का कलर जल्दी नहीं निकले। अब बात करते हैं फ्रेंड ये इंडिगो पाउडर जो है ये फ़्लिपकार्ट से जो हमने मंगाया है फ्रेंड, अभी मैं इसे यूज़ करके एक बार ही देखी हूँ, ये काफ़ी अच्छा है, तभी मैं इसका रिव्यू दे रही हूँ आपको। इंडिगो पाउडर दो सौ ढाई सौ के अंदर आ जाता है फ्रेंड, ये ढाई सौ।